Hello guys and welcome to LearnAcademyPlus YouTube channel. मैं Jatin Gupta आप सभी का स्वागत करता हूं LearnAcademyPlus YouTube channel में। देखते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है याद करने का बेस्ट तरीका इडियम एंड फ्रेजेस का। दो पार्ट आपके ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं दोस्तों। अगर आपने उन पार्ट्स को नहीं देखा है तो आप देख लेना, मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिए हैं। अब शुरू करते हैं जल्दी से आज का टॉपिक इडियम एंड फ्रेजेस का part three. Let's start now. तो आज की फर्स्ट स्लाइड और first idiom, first idiom is all eyes. All eyes means vigilant और ऑब्जर्वेंट, मतलब चौकन्ना रहना। अब आप इस इमेज को देखो, इसकी पूरी बॉडी ही आईज से भरी हुई है। मतलब कि जिसके पास इतनी सारी आंखें होगी, मतलब कि दो से ज़्यादा होगी, तो वो कैसे होंगे? विजिलेंट होंगे, चौकन्ने रहेंगे हमेशा। तो आप इस इमेज के थ्रू इस इडियम को याद रख सकते हो। और हाँ दोस्तों, आपको बस कॉपी में नोट करना है, इमेज नहीं बनानी है। एक बार सेशन ख़त्म होने के बाद इन सभी इडियम को पढ़ना, आप देखना ये सभी इमेजेस और जो भी मैं इडियम के पीछे का ओरिजिन बताऊंगा आपको अपने आप ही याद आएगा। मतलब कि आपको वो इडियम अब अच्छे से ना भूलने वाले तरीके से याद हो चुका है। तो सेंटेंस बना लेते हैं अब इसका। Over the next few weeks all eyes will be on the pound. Next, next all ears. All ears means to be eager to hear something या टू बी लिसन क्लोजली, सुनने के लिए बहुत उत्सुकता होना। तो क्या बोलेंगे उसे? All ears. इमेज में देखो किस तरीके से लड़की दूसरी लड़की की बातें सुनने के लिए उत्सुक है। जैसे आपके पड़ोस में अगर आपकी बुराई चल रही होती है तो आप भी दीवारों पर अपने कान लगाकर बैठ जाते हो। जब भी तो कहते हैं दीवारों के भी कान होते हैं। खैर ये तो मजाक की बात है, और इसी मजाक मजाक में आपको एक इडियम याद हो गया। तो सेंटेंस बना लेते हैं। Kids in my class were all ears when I was telling them the story. Next idiom, next idiom is hush money. Hush का मतलब होता है दोस्तों चुप रहना, शांत रहना। तो एक ऐसी मनी जो शांत है, तो क्या मतलब हो गया इसका? To bribe. भाई जब ब्राइब होगी वो मनी तो अंदर से यानी कि टेबल के नीचे से दी जाती है, चुपचाप दी जाती है। तो वही हश मनी से आप रिलेट कर सकते हो टू ब्राइब। जैसे इमेज में दोनों हाथ मिला रहे हैं दो इंसान, लेकिन आप ध्यान से देखो हाथ के नीचे पैसे है, तो वो मनी कैसी है? चुप मनी, ऊपर से नहीं दी जा रही, अंदर से दी जा रही है। तो हश मनी का मतलब टू ब्राइब। सेंटेंस में use, he use it as hush money for his mistress.
Next idiom on one's guard. On one's guard का मतलब होता है विजिलेंट और अलर्ट रहना। जो हमारा ऑल आइज का मतलब था वही सेम मीनिंग इसका है, विजिलेंट और अलर्ट। आप इसको गार्ड से रिलेट कर सकते हो। गार्ड आपने देखे होंगे एटीएम में गार्ड खड़े रहते हैं, बैंक्स वगैरह के आगे गार्ड रहते हैं, तो वो कैसे होते हैं? विजिलेंट होते हैं, अलर्ट रहते हैं हमेशा। जैसे इमेज में भी मैंने दिखाया है, तीन गार्ड खड़े हैं पिस्तौल लेके, बंदूक लेके, तो वो कैसे हैं? अलर्ट है। तो अब इसका सेंटेंस में use, security staff are permanently on guard. Next, all fools day. मेरे को नहीं लगता दोस्तों ये इडियम याद करने में आपको ज़रा सी भी दिक्कत होगी, क्योंकि ये सभी आप सभी ने किया होगा। All fools day means first April. First April के दिन आप सभी ने गाना गाया होगा किसी को बेवकूफ़ बना के कि अप्रैल फूल बनाया तुझको गुस्सा आया, ये सभी आप सभी ने गाया होगा, है ना। तो वहीं से आप इसे याद कर सकते हो, ऑल फूल्स डे, मूर्खों का दिन, मतलब कि first April. Next idiom, a bag of bones, हड्डियों का बैग। इसका मतलब होता है दोस्तों एन एमेसिएटेड पर्सन और एनिमल। एमेसिएटेड मतलब होता है वीक, कमज़ोर, मतलब कि एमेसिएटेड पर्सन कमज़ोर व्यक्ति या एनिमल। इमेज में मैंने दो इमेज ली है, एक बैग है, देखो नीचे वाली इमेज, उसमें ये बैग हड्डियों से भरा हुआ है, तो आप इससे रिलेट कर सकते हो। और दूसरी इमेज, दो व्यक्ति खड़े हैं, एक अच्छा खासा मोटा ताज़ा इंसान है और दूसरा एमेसिएटेड पर्सन है, मतलब कि कमज़ोर व्यक्ति है। अगर इन दोनों में लड़ाई हो गई तो आपको पता ही है कौन जीतेगा, तो आप इस इमेज से इसे रिलेट कर सकते हो। सेंटेंस में यूज़ कर लेते हैं, Manish is a very bag of bones. Next idiom, a bird of prey. यहाँ पे प्रे दोस्तों पी आर ए वाई वाला प्रे नहीं है, उस प्रे का मतलब होता है विनती करना या किसी से प्रार्थना करना। यहाँ पे प्रे पी आर ई वाई वाला प्रे है, जिसका मतलब शिकार करना होता है। तो अ बर्ड ऑफ प्रे का मतलब हो गया a bird such as an eagle और a hawk that kills to eat small birds and animals. एक बर्ड जो ईगल और हॉक जैसे अपने खाने के लिए छोटे बर्ड्स या एनिमल्स को मार देती है, उसे क्या कहते हैं? A bird of prey. आप इन दोनों इमेज से इन्हें रिलेट कर सकते हो। जैसे मैं एक और एग्जांपल दूं, आप, आपने पृथ्वीराज चौहान एक सीरियल आता था पहले, वो देखा होगा, वहाँ पे मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान के दोस्तों को घायल करके एक खुली जगह में फेंक दिया था, छोड़ दिया था। तो वहाँ पर फिर बाज आई थी और उन सबको खाने लग गई थी, जिसकी वजह से उनकी मृत्यु हो गई थी। तो आप वहीं से इस इडियम को रिलेट कर सकते हो। अब इसका एक सेंटेंस में यूज़ कर लेते हैं, the owl is a bird of prey.
Next, enough rope. Enough rope means to allow freedom to do what wants. जो करना चाहते हैं उसके लिए उतनी फ्रीडम अलाउ कर देना, तो क्या कहलाएगा? एनफ रोप। मान लो कोई व्यक्ति है, उसे एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ पे जाना है और उसके लिए उसे रोप चाहिए, रस्सी चाहिए, तो उसे उतनी रस्सी दे दी गई है, मतलब कि जो वो करना चाहता है उसको उतनी इजाज़त दे दी गई है। तो आप इस स्टोरी से इसे रिलेट कर सकते हो। जैसे इमेज में भी ये व्यक्ति रस्सी लेके खड़ा है, यहाँ से भी आप रिलेट कर सकते हो। Next idiom is token strike. Token strike means a situation in which a group of workers refuses to work but only for a short period. कुछ समय के लिए काम को करने से मना करना अ ग्रुप ऑफ वर्कर्स द्वारा। जैसे अभी आप रिसेंट सिचुएशन से इसे रिलेट कर सकते हो, कुछ डॉक्टर्स के अगेंस्ट वॉयलेंस हो रही थी तो डॉक्टर्स ने एक स्ट्राइक कर दी थी कि हम काम ऐसे नहीं करेंगे अगर हमारे अगेंस्ट वॉयलेंस होगा तो। देखो इमेज में भी मैंने वहीं से उठाई है, लिखा हुआ है स्टॉप वॉयलेंस अगेंस्ट डॉक्टर्स। तो इसे छोटी सी स्ट्राइक को क्या कहते हैं इंग्लिश में? Token strike. Example, they called a 24 hour token strike. Next idiom, green thumb. Green thumb का मतलब होता है दोस्तों person good at making plants grow. जो प्लांट्स वगैरह ग्रो करने में एक्सपर्ट होता है उसे क्या बोलते हैं? Green thumb. इमेज में मैंने थंब के ऊपर एक पौधा लगाया हुआ है, आप इस इमेज से इसे रिलेट कर सकते हो। Example, she has an unbelievable green thumb, she can grow anything. अब इसी के साथ आज का सेशन एंड करते हैं। आई होप दोस्तों आपको अच्छे से समझ में आया होगा। Thank you for watching this.